Hello friends, tricks for all students में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम plato ki shiksha pranali यानी कि प्लेटोज़ एजुकेशनल सिस्टम की बात करेंगे। और अगर फ्रेंड्स आपने दूसरे टॉपिक्स को नहीं देखा है प्लेटो से रिलेटेड, तो आप उन दूसरे टॉपिक्स को भी देख लें, वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। दार्शनिकों के शासन को व्यवहारिक रूप देने के लिए प्लेटो ने दो बातों पर विशेष ध्यान दिया है। राज्य के समस्त नागरिकों के लिए उपयुक्त शिक्षा प्रणाली की व्यवस्था और संरक्षक वर्ग के लिए एक विशेष जीवन पद्धति जिसमें संपत्ति और स्त्रियों का साम्यवाद प्रचलित होगा। संरक्षक वर्ग में दार्शनिक और सैनिक दोनों आएंगे। देखिए दोस्तों, प्लेटो ने दार्शनिक राजा की बात की थी। हमने नेक्स्ट टॉप मतलब पिछले टॉपिक में हमने डिस्कस किया था कि प्लेटो ने दार्शनिक राजा के शासन की बात की थी। अब उसको व्यवहार में लाने के लिए, दार्शनिक राजा के शासन को व्यवहार में लाने के लिए प्लेटो ने दो बातों पर जोर दिया है। एक तो शिक्षा प्रणाली और दूसरा संपत्ति और स्त्रियों का साम्यवाद। तो पहला है शिक्षा प्रणाली। तो शिक्षा प्रणाली क्या होगी, देखिए प्लेटो का मानना था कि एक उपयुक्त शिक्षा प्रणाली होनी चाहिए। शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत सब नागरिकों को अर्थात सब बालक बालिकाओं को एक जैसे अवसर दिए जाएंगे। नवजात शिशुओं को माता पिता से अलग करके राज्य अपने संरक्षण में ले लेगा। दस वर्ष की आयु तक उन्हें मुख्यतः शारीरिक शिक्षा दी जाएगी। प्रत्येक पाठशाला में व्यायाम शाला एवं खेल का मैदान होगा। पाठ्यक्रम का मुख्य विषय खेलकूद होगा। इन दस वर्षों में व्यक्ति के स्वास्थ्य की नींव इतनी सुदृढ़ हो जानी चाहिए कि भविष्य में औषधियों की आवश्यकता ही ना रहे। तो शिक्षा प्रणाली की शुरुआत होती है बचपन से ही, कि जैसे ही नवजात शिशुओं का जन्म होगा, जैसे ही शिशु बालक बालिकाओं का जन्म होगा, तो उन्हें राज्य अपने यानी कि सरकार यानी कि स्टेट अपने संरक्षण में, प्रोटेक्शन में ले लेगा और उन्हें दस वर्ष तक खेल कूद वगैरह, व्यायाम वगैरह कराया जाएगा, जिससे उन्हें एक तरह से शारीरिक शिक्षा दी जाएगी। कोशिश ये रहेगी कि बचपन के दस सालों में स्वास्थ्य को इतना ज़्यादा अच्छा कर दिया जाए, सुदृढ़ कर दिया जाए कि भविष्य में दवाइयों की ज़रूरत ना पड़े। इसके बाद ग्यारह से पंद्रह वर्ष की आयु तक व्यक्ति को मुख्यतः संगीत की शिक्षा दी जाएगी, ताकि शारीरिक दृढ़ता के साथ साथ बालक बालिका के चरित्र में मानसिक मृदुलता भी विकसित की जा सके। संगीत शिक्षा के दौरान गणित, इतिहास और विज्ञान जैसे विषयों को भी गीतों के रूप में परिचित कराया जाएगा और विद्यार्थियों के मन में इनके प्रति रुचि जागृत की जाएगी।
तो ग्यारह से लेकर पंद्रह वर्ष तक, मतलब पंद्रह साल तक व्यक्ति को, बालकों को संगीत की शिक्षा दी जाएगी। इसमें बालक बालिकाओं के मन को मान मतलब दिमागी हालत को अच्छा करने की कोशिश की जाएगी। और संगीत शिक्षा के दौरान ही गणित, इतिहास और विज्ञान जैसे विषयों को गीतों के रूप में बालक बालिकाओं को परिचित कराया जाएगा। मतलब यहाँ पे एक सामान्य शिक्षा देने की बात की जा रही है, वो भी संगीत के रूप में, और मानसिक रूप से उन्हें काफ़ी सुदृढ़ बनाया जाएगा। इसके बाद सोलह से लेकर बीस वर्ष की आयु तक विद्यार्थियों को नैतिक शिक्षा दी जाएगी। नैतिक शिक्षा का मतलब आपको पता होगा, नैतिक शिक्षा में कुछ रिस्पेक्ट करना, कुछ नैतिक भाव चीज़ें सिखाई जाती हैं, मोरल वैल्यूज़ सिखाई जाती हैं। जैसे कि हमें बड़ों का सम्मान करना चाहिए, देश के झंडे का सम्मान करना चाहिए। तो ये नैतिक शिक्षा का उदाहरण है। इसके अलावा बीस वर्ष की आयु में पहली विशाल परीक्षा होगी। अब जब बालक बीस वर्ष का हो जाएगा तो पहला एग्ज़ाम होगा। इसमें जो विद्यार्थी अनुत्तीर्ण होंगे, मतलब जो फेल हो जाएंगे, उन्हें व्यापारी, मिस्त्री और किसान इत्यादि बनने के लिए भेज दिया जाएगा। और जो इन्हें गिने लोग इसमें उत्तीर्ण होंगे, पास हो जाएंगे, उन्हें इक्कीस से तीस वर्ष की आयु तक उन्नत कोटि का शारीरिक, मानसिक और चारित्रिक प्रशिक्षण दिया जाएगा। मतलब तीस से लेकर तीस वर्ष की आयु तक, इक्कीस से लेकर तीस तक जो लोग पास हो जाते हैं तो उन्हें एक ट्रेनिंग दी जाएगी, वो बहुत अच्छी ट्रेनिंग होगी। तीस वर्ष की आयु में दूसरी महान परीक्षा होगी और जब व्यक्ति तीस वर्ष का हो जाएगा तो दूसरी, पहली परीक्षा बीस वर्ष में हुई थी, दूसरी परीक्षा हो रही है तीस वर्ष में। तो दूसरी परीक्षा में जो व्यक्ति अनुत्तीर्ण होंगे, जो मतलब पास नहीं हो पाएंगे, फेल हो जाएंगे, उन्हें सहायक यानी कि सैनिक बनने के लिए भेज दिया जाएगा। और जो उत्तीर्ण होंगे उन्हें इक्कीस से पैंतीस वर्ष की आयु तक दर्शन शास्त्र की शिक्षा दी जाएगी। छत्तीस से पचास वर्ष की आयु तक इन लोगों को सांसारिक जीवन में लौटकर यथार्थ जीव जीवन की समस्याओं से जूझना होगा। फिर अंतिम परीक्षा होगी, इसमें जो उत्तीर्ण होंगे, मतलब देखिए पचास साल तक वो अपनी शिक्षा पूरी कर लेगा। इसके अलावा लास्ट में एक शिक्षा परीक्षा होगी, इसमें जो उत्तीर्ण होंगे वे राज्य के शासक बन जाएंगे, जो अनुत्तीर्ण होंगे वे सहायक वर्ग के साथ जा मिलेंगे। तो अगर लास्ट की परीक्षा में जो पास हो जाएगा वो बन जाएगा राजा, वो बन जाएगा शासक, और जो फेल हो जाएंगे लास्ट में उन्हें लगभग सैनिकों के रूप में भेज दिया जाएगा या सहायक वर्ग के रूप में वो काम करेंगे। तो ये थी शिक्षा प्रणाली प्लेटो की, जिसमें एक वर्ष से लेकर पचास वर्ष तक शिक्षा ही शिक्षा है।
प्लेटो ने लिखा है कि जो दार्शनिक शासन का दायित्व संभालने के योग्य सिद्ध होंगे, अब इस तरह इस परीक्षा से, इस पूरी कठिनाइयों से गुजरते हुए जो दार्शनिक सत्ता संभालने के योग्य सिद्ध होंगे, उनके मन में सत्ता के प्रति मोह नहीं रहेगा, कोई भी मोह नहीं रहेगा, इसलिए वे शासक बनने के इच्छुक भी नहीं होंगे। वे शासक तभी बनेंगे जब जनसाधारण उनसे अनुनय विनय यानी कि विनती करें करके उन्हें लोकहित में यह दायित्व संभालने के लिए तैयार करेंगे। दूसरी ओर जो लोग सत्ता के मोह में शासक बनने के लिए सदैव तत्पर रहते हैं, वे शासक बनने के योग्य नहीं होते। सत्ता मिल जाने पर भी ये लोग राज्य को पतन के गर्त में धकेल देते हैं। सर्वोत्तम शासन वह होगा जिसमें शासक तनिक भी पद लोलुप ना हो। देखिए दोस्तों, प्लेटो ने कहा कि अब इस तरह से जो भी दार्शनिक योग्य होंगे सत्ता संभालने के, उनके मन में मोह माया नहीं रहेगी। अब अब हमने बात की थी ना, सांसारिक शिक्षा भी दी जाएगी, तो इन सभी शिक्षा के तहत जो दार्शनिक राजा बनेंगे उनके अंदर मोह माया नहीं रहेगी, उनका तो मन भी नहीं होगा कि हमें राजा बनाओ। अब वो राजा तभी बनेंगे जब लोग उनसे विनती करेंगे। अब ऐसे में जब वो राजा बन जाएंगे, जब वो सत्ता संभाल लेंगे, तो उनके अंदर कोई मोह माया रहेगी नहीं, लालच रहेगा नहीं। इस कारण से राज्य में भ्रष्टाचार वगैरह नहीं होगा और राज्य एक आदर्श राज्य के रूप में सामने आ जाएगा। ये मानना था प्लेटो का। इसके अलावा प्लेटो ये भी कहता है कि जो लोग चाहते हैं कि हमें राजा बनना है, हमें राजा बनना है, हमें शासक बनना है, हमें वोट दीजिए, ये दीजिए, वो कर करिए हमारे लिए, हम आपके लिए बहुत अच्छा काम करेंगे, तो जिन जो लोग ऐसा कहते हैं, जिनके अंदर लालच होता है, वो देश को नहीं संभाल सकते, वो देश को अंधकार में ले जाएंगे। ये प्लेटो कह रहा है। तो यहाँ तक हमारा plato ki shiksha pranali पूरी तरह खत्म होता है।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you.